बिहार के बेगूसराय से बड़ी खबर आ रही है। वहाँ दुर्गा प्रतिमा विसर्जन के दौरान भारी हंगामा हुआ। दो समुदायों में हिंसक झड़प हुई है। दोनों पक्षों में पथराव की घटना है। पुलिस ने जवाब में मोर्चा संभाला। कुछ लोग घायल भी हुए हैं। एक धार्मिक ध्वज को हटाने को लेकर तनाव बढ़ा। दस लोग इस पूरे मामले में गिरफ्तार हुए हैं। दूसरे गुट का यह आरोप है कि दुकानें जबरन बंद कराने के बाद हालात बेकाबू हो गए। बेगूसराय का ये वो इलाका जहाँ पर हिंसक झड़प हुई। असामाजिक तत्वों ने पूरे इलाके में इसी तरीके से उत्पात मचाया। दुकानें लूट ली गईं, फल इधर उधर बिखरा दिए गए। कई नौजवान दरअसल इस हिंसा में शामिल थे और बवाल के बाद आगजनी की भी तस्वीरें सामने आई। ये पूरा मामला दरअसल मूर्ति विसर्जन के दौरान का है। बिहार का बेगूसराय का ये वो इलाका तीन तस्वीरों में आप देख रहे हैं जहाँ पर अब भी माहौल तनावपूर्ण बना हुआ है।
मैं पूछना चाहता हूँ प्रशासन से, नीतीश कुमार से। मैं तो नीतीश कुमार से ही पूछना चाहता हूँ कि नीतीश बाबू, तुष्टिकरण की राजनीति कितना दिन करोगे? पचहत्तर साल पहले मेरे पूर्वजों से गलती हुई, अगर हिंद <clears throat> पाकिस्तान बना, शायद पूरे मुसलमानों का वहाँ शिफ्ट हो गए होते तो आज मुझे ये दुर्दशा नहीं होती। आज कह रहे हैं वो रूट हमने नहीं तय किया, रूट सरकार ने दी, उसके ऊपर से पत्थर फेंक रहा है। और एक लड़के को कह रहे हैं, अमित को, वो ठीक है बजरंग दल का लड़का है, कोई गुनाह है बजरंग दल का होना? तीन महीना पहले मुहर्रम हो चुका है, मुहर्रम का झंडा लहराते रहे तो हम तो रहते, हम भी उतारते कि साहब हमारी दुर्गा की मूर्ति जा रही है, वो उनमें न फंसे, उनमें न सटे। तो आप हिंदुओं को टारगेट करके चोरी और सीनाजोरी, हमने तो कभी आज तक मुहर्रम में नहीं कहा कि इस गली से नहीं जाए, उस गली से नहीं जाए, वहाँ झंडा ना फंसे। हमने तो ये नहीं, आज तक रिकॉर्ड नहीं है किसी तजिया पर एक पत्थर भी हमने फेंका हो, किसी हिंदू ने, चाहे आबादी अधिक हो या आबादी कम हो, बल्कि उल्टे चंदा भी देते, उनके साथ रहते। आखिर क्या है ये गजवाए हिंद का प्रयोग हो रहा है क्या बेगूसराय में?
तनाव होने की बात जिला प्रशासन को भी शायद लग रही होगी, इसी वजह से उन्होंने इस तरह की व्यवस्था की कि वहाँ पर पुलिस रहे। लेकिन बड़ी बात यह कि पुलिस की मौजूदगी में जिस तरह से ये घटना घटी और जिस तरह से पक्ष, दोनों पक्ष एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं और दोनों पुलिस के ऊपर आरोप लगा रहे हैं कि पुलिस ने सही समय पे एक्ट नहीं किया, अगर किया होता तो इस तरह की घटना नहीं हुई होती। बड़ी बात यह कि केंद्रीय मंत्री Giriraj Singh ने भी इस पूरे मामले पर राज्य सरकार को आड़े हाथों लिया और इनफैक्ट उन्होंने नीतीश कुमार, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को साफ तौर पर बिहार में गजवाए हिंद कराने के लिए जिम्मेदार बताया है। तो अब देखना ये होगा कि जो जिस तरह से इस तरह की घटनाएँ बेगूसराय में और बिहार में बढ़ रही हैं तो इस पर राज्य सरकार क्या करती है। नेहा।
साथ ही धारा 144 लागू है पूरे इलाके में, कितने लोगों को हिरासत में लिया गया है, कितने और संदिग्ध हैं जो बाकी हैं?
जी नेहा, जहाँ तक बात की जाए तो अब तक 10 लोगों के गिरफ्तार किए जाने की बात आ रही है और इसके अलावा जो जिला पुलिस है वो सीसीटीवी फुटेज के माध्यम से और इसके अलावा जो और वीडियोस वायरल हो रहे हैं उस समय के, उससे लोगों को चिन्हित करने का काम कर रही है, जिसके बाद और लोगों पर भी, दोषी लोगों पर भी कार्रवाई की जाएगी। नेहा।
ठीक है, बने रहिए हमारे साथ। तस्वीरें बयां कर रही हैं कि कैसे प्रतिमा विसर्जन के बाद हिंसक झड़प शुरू हो गई। ये वीडियो वायरल हो रहा है, झड़प के बाद का ये वीडियो है जब लोग दुकानों को लूटते और सामान इधर उधर फेंकते हुए देखे जा सकते हैं। कई युवकों के हाथों में लाठी डंडे हैं और यही वजह है कि मामले की गंभीरता को देखते हुए वहाँ पर धारा 144 लगा दी गई है। कल की ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जब आगजनी भी हुई थी। अब सीसीटीवी फुटेज के माध्यम से कई और लोगों को हिरासत में लिया जा सकता है।